और फ्रेंड ये जो मूर्ति देख रहे हैं, रथ डिजाइन हम लोग मूर्ति बनाए हुए, काफ़ी अच्छी मूर्ति है देखने में। जब इसका सजावट हो जाएगा तो फिर एकदम जान लीजिए जिस पंडाल में बैठेगा एकदम पूरा माहौल बन जाएगा पंडाल का। और माता रानी की ये स्टैचू और ये देखिए रथ डिजाइन की मूर्ति हम लोग बनाए हुए हैं। हमें लगता है कि ये पूरे उत्तर प्रदेश में रथ डिजाइन की ऐसी मूर्ति नहीं बनी हुई है। फ्रेंड सबसे पहले मैं इस मूर्ति के बारे में बात करना चाहता हूँ। ये मूर्ति राम सहाय खुदौली जाएगी। खुदौली khetasarai से पश्चिम साइड Khuthan वाले रोड पे पड़ता है। और ये मूर्ति आनापुर चकवा Jaunpur में जाएगी, जो जमुहाई साइड में पड़ता है। और ये मूर्ति जो है ये तारगहना जाएगी। सो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे Ajay lovely vlog YouTube channel में। तो फ्रेंड मैं आप सभी को आज बता देना चाहता हूं, नवरात्र लगभग आज से बारह तेरह दिन और बचा हुआ है। और इस ब्लॉग के माध्यम से मैं आप सभी को ये बताना चाहता हूं कि हमारे यहाँ जितनी भी मूर्तियाँ बनी थी दुर्गा जी की, वो कहाँ और किस गांव में स्थापित होने वाली है और कहाँ कहाँ माता रानी का पूजा होने वाला है, ये आप सभी को इस ब्लॉग के माध्यम से मैं दिखाऊंगा। और आप सभी को एक जानकारी और दूंगा कि मैं कितना मूर्तियां बनाया हूं इस वर्ष और हमारे यहाँ कौन-कौन लोग काम करते हैं, कितने कारीगर हम लोग काम करते हैं मिलजुल कर, और तमाम प्रकार की जानकारियां देंगे। और तब तक के लिए आप वीडियो में बने रहें प्यारी सी मुस्कान के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों लाइक कर दीजिए, अगर उससे भी ज़्यादा अच्छा लगे तो अपना एक विचार प्रकट करिए कमेंट बॉक्स में कि भैया वीडियो कैसा बनाते हैं, ये ज़रूर करिए फ्रेंड। चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं, आगे बढ़ाते हैं, माहौल तो बनेगा। फ्रेंड सबसे पहले मैं आप सभी को परिचय देना चाहता हूं इनका, एक बार देख लीजिए इधर। इनको शायद आप लोग ज़रूर जानते होंगे, ये आटे की तरह माटी को सानते हैं और ठीक बंगाली माटी और अपने यहाँ की माटी और एक विदेश से पी ओ पी जैसी मट्टी होती है, वो सब मिलाकर हम लोग मूर्तियाँ बनाते हैं। और राजेश भाई का काफ़ी योगदान रहता है इसमें। देख लीजिए राजेश भाई इधर देखो यार। और फ्रेंड हमारे इस मूर्ति कला केंद्र पर कुछ एक्सपर्ट चिल्लर लोग हैं, यहाँ पर देख लीजिए। ये क्या नाम है आपका? पल्लू। और ये आपका क्या नाम है? गोलू। ये पल्लू या गोलू, इन लोग की जोड़ी काफ़ी मनोरंजन करती है हम लोग को। और आपको और सब जोड़ियाँ बताएंगे कि जो मिलजुल कर हंसी मजाक के साथ हम लोग मूर्तियाँ बनाते हैं और दिनचर्या आसान हो जाती है कुल मिला के, मतलब वो बोरिंग नहीं होता। तो चलिए वीडियो में और आगे बढ़ाते हैं। और फ्रेंड कारीगरों की अगली कड़ी में मैं आप सभी को दिखाने वाला हूँ बम बम भोला। बम बम भोला देखो तारगाना की धरती से बिलोंग करते हैं। और इधर देखिए कॉमेडियन स्टार भी है इधर, रिक्की।
डिक्की, इसको आप लोग भविष्य में viral होता हुआ कलार कलाकार के तौर पे देखेंगे और काफ़ी अच्छा कॉमेडी करते हैं।
ये बिल्ला है।
और बाबा भगत भी हैं यहाँ पर और पकौड़ी भाई भी हैं, उन लोग को भी आप सभी को दिखाते हैं। फिलहाल फ्रेंड ये बाबा भगत जो है नखरा बनाने की कोशिश कर रहे थे भरपूर, और ये सोने की बराबर कोशिश कर रहे थे कि सोया जाए, लेकिन आप लोग देख लीजिए। और ये पकौड़ी भाई हैं, कुछ बोलेंगे पकौड़ी भाई?
हाय दोस्तों, हम आप लोग से बाय करते चलते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो जरूर जरूर लाइक करिएगा चैनल को।
चलिए ठीक है, पकौड़ी भाई का भी बराबर सहयोग रहता है। और ये भाई अपना मुंह इसलिए नहीं दिखा रहा है क्योंकि इसके साथ काफ़ी कॉमेडी हम लोग बना चुके थे। इसके स्कूल में नचनिया लोग इसको कहने रखते थे, बाबा भगत जी है। और ये बंसीलाल भैया जो वीडियो देखेंगे, ये देख लीजिए बाबा भगत यहीं पर काम करते हैं। आप इनको नचनिया के नाम से प्रसिद्ध कर रहे हैं, इनको थोड़ा दिक्कत है, कुछ बोलेंगे?
नहीं भाई, कुछ नहीं।
नहीं भैया कुछ न बोलिए, जाइए नहीं तो ला लाठी डंडा करिए स्कूले में। और पैदल आवत हन पैदल जात हन भाई, वो अपार हो गई नचनिया पहले से खाए लागे लड़कन साथे वाले। फ्रेंड सबसे पहले मैं इस मूर्ति के बारे में बात करना चाहता हूँ। ये मूर्ति राम सहाय खुदौली जाएगी। खुदौली khetasarai से पश्चिम साइड Khuthan वाले रोड पे पड़ता है। और ये मूर्ति आनापुर चकवा Jaunpur में जाएगी, जो जमुहाई साइड में पड़ता है। और ये मूर्ति जो है ये तारगहना जाएगी, मंगला प्रसाद बिंद प्रधान जी के यहाँ ये मूर्ति जाएगी। और ये मूर्ति जो है तरसावा जाएगी, तरसावा ये मूर्ति जाएगी। और ये सामने की मूर्ति जो है ये देवापुर जाएगी। ये कमल डिजाइन है फ्रेंड। और ये बम बम भोला जी जो मूर्ति फिनिश कर रहे हैं, ये मूर्ति जाएगी khetasarai स्टेशन गली में। और इधर आप सभी को दिखाना चाहता हूँ, ये भोलेनाथ की जो स्टैचू बैकग्राउंड में हम लोग बनाए हैं, ये मूर्ति कहाँ जाएगी? ये मूर्ति जाएगी भटपुरा, जो Khuthan के पास पड़ता है। और ये मूर्ति जो है हमारे जमधाम बीबीपुर में जाएगी। और फ्रेंड ये मूर्ति गणेश अमरेथुआ के यहाँ जाएगी। गणेश लिखा है और अमरेथुआ जयगहा के पास पड़ता है अमरेथुआ, वहाँ जाएगी। और ये अड़हुल डिजाइन की मूर्ति संदहा में जाएगी, सूरजबिंद संदहा जाएगी। और ये देखिए, ये ये भी भगवान भोलेनाथ का स्टैचू है पीछे बैकग्राउंड में, परशुरामपुर ब्रजेश शर्मा के यहाँ ये मूर्ति जाएगी। फ्रेंड आप लोग को यह वीडियो कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट करके बताइए और सब्सक्राइब कर दीजिए। हम इस चैनल को न्यूज़ में कन्वर्ट करने वाले हैं और जल्द ही बड़े बड़े लोगों का इस इंटरव्यू सुनने को मिलेगा, संघर्ष भरी कहानी मिलेगी। उन्होंने यूट्यूब पे या अदर क्षेत्र में सक्सेस होने के लिए कितना प्रयत्न किया, कितना मेहनत किया और रास्ते में कौन कौन सी कठिनाइयां हैं, ये इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे उन लोगों को जो लोग आज सक्सेस हैं। तो चलिए ये देखिए दूसरी मूर्ति है शंकर भी, ये भी संदहा जाएगी मूर्ति। और ये कमल डिजाइन की मूर्ति है, ये शेखुपुर के लिए ये मूर्ति जाएगी, कमल डिजाइन की मूर्ति। और ये शेषनाग डिजाइन की मूर्ति है, ये मूर्ति भी अमरेथुआ के लिए जाएगी फ्रेंड। और फ्रेंड ये जो मूर्ति देख रहे हैं रथ डिजाइन हम लोग मूर्ति बनाए हुए, काफ़ी अच्छी मूर्ति है देखने में। जब इसका सजावट हो जाएगा तो फिर एकदम जान लीजिए जिस पंडाल में बैठेगा एकदम पूरा माहौल बन जाएगा पंडाल का। और माता रानी की ये स्टैचू, और ये देखिए रथ डिजाइन की मूर्ति हम लोग बनाए हुए हैं। हमें लगता है कि ये पूरे उत्तर प्रदेश में रथ डिजाइन की ऐसी मूर्ति नहीं बनी हुई है। फ्रेंड हम लोग के दिमाग में ऐसा विचार आया था कि रथ डिजाइन की मूर्ति बनाई जाए और ये मूर्ति जाएगी Manikala गांधी चबूतरा। फ्रेंड ये मूर्ति सबसे बड़ी मूर्ति हम लोग की है और ये रथ डिजाइन मूर्ति देख सकते हैं, ये तीन घोड़ा और ये सारथी और ये माता रानी और उनका ये शेर सवारी दो और ये रथ की डिजाइन कैसा लगे आप लोग कमेंट करके बताइए। और ये मूर्ति जाने वाली है Manikala Jaunpur गांधी चबूतरा, गांधी चबूतरा Manikala Jaunpur. और फ्रेंड ये मूर्ति जयगहा अमरेथुआ जाएगी, देख सकते हैं ये हंस डिजाइन बनाए हुए हैं। और ये मूर्ति जो है ये मूर्ति जाएगी लखमापुर, लखमापुर। और ये मूर्ति जाएगी फ्रेंड कुसवा। और ये मूर्ति जाएगी फ्रेंड अमरेथुआ। फ्रेंड ये मूर्ति अभी बुक नहीं हुई है, राम लक्ष्मण सीता बैकग्राउंड में बनाए हुए हैं और ये मूर्ति अभी बुक नहीं हुई, पेंटिंग का कार्य शुरू हो चुका है। और ये मूर्ति संदहा के लिए जाएगी, डॉक्टर अच्छेलाल बिंद जी के यहाँ जाएगी संदहा। और ये मूर्ति भी अभी खाली है फ्रेंड, ये बस दो मूर्तियाँ मेरे पास अभी खाली है, ये भी बुक हो जाएगी। कस्टमर आ रहे हैं, बराबर बात कर रहे हैं फ़ोन से, जल्द ही बुक होने वाली है। और फ्रेंड जैसा कि मैं आप सभी को ये बताना चाहता हूँ, मैं अपनी मूर्तियों को दिखाया इस वीडियो के माध्यम से, और ये मूर्तियाँ कहाँ कहाँ बैठने वाली है, किस किस गांव में बैठने वाली हैं, कहाँ कहाँ से ऑर्डर आया हुआ, ये भी दिखाया। लगभग लगभग आप सभी को बताना चाहता हूँ तीस मूर्तियों का ऑर्डर हम लोग का था और बाकी छोटी मूर्तियाँ हैं वो सब बुक हैं। और आप लोग का आशीर्वाद और प्यार दुलार की बदौलत ये सब संभव हो पा रहा है फ्रेंड। और हमारा यूट्यूब चैनल आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए अच्छा लगे। और मैं बहुत कुछ इस चैनल के माध्यम से आपको दिखाने वाला हूँ और लाने वाला हूँ। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में फ्रेंड, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you.